हाँ तो दोश्तों यहाँ पे डीपक नाइटराइट के Q4 के रिजल्ट आ गए हैं तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि अब इसमें इन्वेस्ट करना है या नहीं तो चैलिए शुरू करते हैं तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर अगर हम डिविडेंट की बात करेंगे तो 4.5 रुपीच का डिविडेंट यहाँ पर कंपनी ने रिकमेंड किया है अगर अगर आपके पास 10 share है तो आपको 45 रुपीज का dividend मिलेगा और उसके बाद अगर हम यहाँ पर मेन result की अगर हम बात करें तो जो total revenue है वो quarter on quarter basis पर यहाँ पर 18.5% बढ़कर 1463 करोड हो चुका है अब इसी के साथ अगर हम net profit की बात करें तो वो 34% बढ़कर 290 करोड हो चुका है तो दिखे quarter on quarter basis तो यहाँ पर company के revenue में भी अच्छा ग्रोथ है और profitability में भी हमको अच्छा ग्रोथ देखने को मिला है अब इसके बाद अगर हम year on year यानि कि पिछले साल के जैनुरी से मार्च वाले quarters अगर हम compare करेंगे तो वहाँ पर हमको 38% का growth revenue में देखने को मिलता है और जो total revenue है वो है 1463 करोड का तो year on year भी यहाँ पर अच्छा revenue बढ़ा है और quarter on quarter basis पर भी यहाँ पर revenue अच्छा हमको बढ़ता हुआ नजर आ रहा है अब HDL अगर हम net profit के बाद करेंगे तो यहाँ पर year on year basis पर जो total net profit है वो 68% yoy बढ़कर 290 करोड हो चुका है अब 68% यानि पिछले साल अगर company ने 100 रुपए कमाया थे तो वो सीधा 168 हो गया है तो यहाँ पर आप देखोगे तो year on year basis पर बहुत ही अच्छा growth देखने को मिल रहा है और quarter on quarter basis भी यहाँ पर company के result अच्छे हैं तो जो share holders के लिए जो इतने time से तो share rally हो रहा था तो वो यहाँ पर company ने पूरा साबीद करके दिखाया है अब यह देखिए 26,064 करोड का market cap और company में full potential है कि वो यहाँ पर एक तरीके से large cap company बन सकती यानि की 35,000 करोड का market cap इस company का हो सकता है देखें इंडस्री के piece चे तो आपको अभी कम पे मिल रहा है लेकिन यह जो result है इसके बाद जो इसका 48.24 जो इसका आपको यहाँ पर price to earning ratio दिख रहा है वो इसके बाद हो जाता है 56 रूपीज तो 56 रूपीज के हिसाब से इसका जो price to earning ratio जो आज की closing price है उसके हिसाब से 33-34 times निकल कर आता है तो valuation point देखें आप अभी यह नहीं कह सकते कि यह stock अभी undervalued है यह एकड़म अच्छे valuation पर यह stock आपको अभी मिल रहा है अब यह देखें growth पर नज़र डालिए पिछले 4 साल चाप देखें exponential growth आपको revenue में देखने को मिल रही है 18 के बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पर सीधा अगर आप देखोगे almost double around 80% का growth revenue में देखने को मिला है फिर वहाँ से 70-80% का growth हमको revenue में देखने को मिला है और ऐसा ही हमको यहाँ पर profitability में भी होता हुआ नजर आ रहा है तो यहाँ पर देखें exponential growth अगर company दिखाएगी तो CDC बात ही कि वो आपको मेंगे valuation पर ट्रेड होगी होगी और उसमें अच्छी गाशी rally भी आपको देखने को मिलेगी अब यह देखिए 1904 पर यह share भी trade हो रहा है और 1955 का इसका high है देखें जिस तरीके से इसके result आए है मेरे ख्याल से कल market इसको एक अच्छी गाशी gap up opening देगा और वही पर एक new high share आपको बनाता हुआ नजर आएगा तो यहाँ पर short term के लिए मैं बिल्कुल भी recommend नहीं करूँगा तो अगर बाइचान थोड़ा सा market में हमको correction देखने को मिलता है तो यहाँ पर भी थोड़ी हमको profit booking देखने को मिल सकती है तो यहाँ पर जो long term investors हैं उनको यहाँ पर definitely मेरी तरफ से recommendation होगी कि यह stock अपने radar पे रखिए अगर यह stock अपने अभी तक buy नहीं किया तो मेरी ख्याल से जरूर आपको buy करना चाहिए तो कि इस पर आप return on equity इस पर नज़र डाल लिए 35 से 40% का यहाँ पर return on equity है और अभी company debt में भी है around 0.65 का company का debt to equity ratio है तो अभी अगर आने वाले एक दो सान में जब company debt free हो जाएगी तो company के margin के percentage हैं हम बात करते हैं net profit margin percentage की जो हम बात करते हैं तो वो आपको और बढ़ते हुए नज़र आएंगे तो company की profitability और बढ़ेगी तो जो company अभी interest payment के form में जो अपने debt holders को दे रही है तो वो बाद में अपने जो share holders से उनको dividend के form में देगी तो इसलिए यहाँ पर debug nitrate मेरे ख्याल चे एक aggressive investor के लिए बहुत ही बढ़िया stock मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है तो long term investor definitely buy कर सकते हैं और जिन लोगों ने पहले से invest कर रखा है बने रही है और छोड़ा short term यहाँ पर speculation हमको नज़र आ सकता है लेकिन उससे pending money यह long term में यह stock आपको अच्छे return लाकर देगा ओके दोस्तों तो मैं hope करता हूँ कि आपको debug nitrate के Q4 के result के बारे में सब कुछ पता चल गया होगा अगर आपकी कोई भी queries हैं आप comment कीजिए मैं जरूर आपके comment पर reply करूँगा ओके दोस्तों thank you have a nice day